Welcome back everybody and यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं उदयपुर सीमेंट वर्क्स लिमिटेड के बारे में। देखिए, काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो हम डिस्कस करेंगे इस एपिसोड में एंड उससे पहले एक रिक्वेस्ट करेंगे कि अगर आपको एपिसोड पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा एंड लाइक कर देंगे तो हमारा दिन ही बन जाएगा। देखो, सीमेंट बिजनेस जो है एक बहुत ग्रुप ऑफ कंपनीज जो है इसको चलाती हैं और कमोडिटाइज प्रोडक्ट है। अगर आप किसी बिल्डर के पास जाएंगे और अगर आप उनसे पूछेंगे कि भाई मैं आपको सौ रुपये किलो सीमेंट दे रहा हूँ और कोई जना आपको एक सौ दस रुपये दे रहा है, एक सौ पाँच रुपये दे रहा है, एक सौ तीन रुपये दे रहा है, हाँ अनलेस वो कंपनी कोई बहुत बड़ा ब्रांड नेम एंजॉय नहीं करती तो वो सौ वाला ही लेना प्रेफर करेंगे। तो ये एक प्रॉब्लम जो है आपको हमेशा देखनी चाहिए इस बिज़नेस के अंदर। प्रमोटर्स के पास में अच्छा स्टेक है, आर ओ ई थोड़ा सा डाउन साइड पे है, सेल्स ग्रोथ बाईस परसेंट आ रही है, ये अच्छी चीज़ है। स्टॉक का पी सिक्सटी पे है, इंडस्ट्री के पी के कंपैरिजन से काफ़ी ऊपर है और प्राइस टू बुक्स फोर पॉइंट फाइव पे है, ये भी ओके है। Recently right issue of equity shares करे थे। देखो, राइट इशू पे हमने एक प्रॉपर वीडियो भी बनाई है जहाँ पे हमने बताया था कि जनरल केसेस में राइट इशू तब आता है जब कंपनी को कैश क्रंच होता है एंड उस ही लेवल्स पे कंपनी जो है अपनी इक्विटी को डाइल्यूट करना प्रेफर करती है। तो ये एक चीज़ है। यहाँ पे ये केस भी हो सकता है। एक बार शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं। अ, यहाँ पे ये अच्छा नहीं, इन्होंने स्टेक बढ़ाया, वरना अदरवाइज ये केस हो सकता था कि इनके पास में सेवेंटी फाइव परसेंट ज़्यादा स्टेक है और उसको कम करना चाह रहे हो, बट यहाँ पे वो केस नहीं है। पब्लिक में जो होल्ड करते हैं इन्हें वो आप देख पा रहे हैं अपने स्क्रीन पर। सेल्स फिगर की बात करें, अच्छे नंबर्स रिपोर्ट कर रही थी कंपनी दो हज़ार उन्नीस के बाद से, बट अगेन कितना ज़्यादा सस्टेनेबिलिटी रहेगी इन नंबर्स में अभी कहना थोड़ा सा मुश्किल है। प्लस जो अभी रिसेंट न्यूज़ आई जहाँ पे अंबुजा सीमेंट्स ने सांघी इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड को एक्वायर कर लिया कैश डील के अंदर, तो आप वो भी देख रहे हैं कि किस तरीके से कंपनीज एग्रेसिव होकर अदर कंपनीज को बाय करने में ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं, तो वो भी एक फैक्टर जो है यहाँ पे देखने को मिल सकता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ उदयपुर सीमेंट सेल ऑफ हो जाएगा, नहीं, ऐसा मत समझिएगा। कहने का मतलब ये है कि जिस तरीके से कंपनीज एक्वायर कर रही है, एक कंपनी अगर बहुत ज़्यादा बड़ी बन जाती है तो उनके पास में काफ़ी सारी एडवांटेजेस होंगी ओवर दिस कंपनी. जून दो हज़ार बाईस में दो सौ अठहत्तर करोड़ की सेल्स थी, टू फोर्टी सिक्स करोड़ की सेल्स यहाँ पे जून दो हज़ार तेईस में देखने को मिली। नेट प्रॉफिट की वहीं बात करें, अ, तेरह करोड़ से घटकर चार करोड़ हो गया, क्योंकि यहाँ ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन बहुत ही बुरे तरीके से, अ, कम होता हुआ नज़र आया है। एंड प्राइमरी रीज़न हम लोग एक बार देखें तो आप देखेंगे कि यहाँ पे एम्प्लॉय कॉस्ट बढ़ती हुई ज़्यादा नज़र आई है and manufacturing cost, material cost जो है सॉरी वो कम हुई है, तो ये भी क्वाइट सरप्राइजिंग है। मटीरियल एम्प्लॉय कॉस्ट इस तरीके से बढ़ना, बट, uh, यहाँ पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन पे एक मेजर इफेक्ट देखने को मिला है। और एक और फैक्टर अगर हम लोग यहाँ पे काउंट इन करते हैं, अदर इनकम उस ईयर में कुछ ज़्यादा नहीं थी, इस बार भी कुछ ज़्यादा नहीं है, इंटरेस्ट ऑलमोस्ट सिमिलर नंबर्स पे है, डेप्रीसिएशन भी ऑलमोस्ट सिमिलर नंबर्स पे है, बट नेट प्रॉफिट के अंदर एक मेजर प्रॉब्लम देखने को मिली, थोड़ा सा टैक्स भी रीज़न हुआ है, तो वो एक फैक्टर आपको काउंट इन कर लेना चाहिए। शेयर होल्डिंग पैटर्न हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। अब आइए चार्ट्स पर डिस्कशन करते हैं। देखो स्टॉक ने अपने एक डाउन ट्रेंड को ब्रेक करके क्लोजिंग ज़रूर दी है, ये क्लोजिंग सस्टेन होगी कि नहीं कहना यहाँ से थोड़ा सा मुश्किल नज़र आ रहा है। इन केसेस में जनरली हमने देखा है कि एक रिटेस्ट देखने को मिलता है, वही हमें एक की इंडिकेशन देगा। अगर सत्ताईस रुपये के नीचे निकलता है स्टॉक तो थोड़े से एंड पे प्रॉब्लम हो सकती है, ऑल्दो एक ट्रायंगल पैटर्न भी बना है यहाँ पे एंड वो आप देख सकते हैं, तो वो एक फैक्टर आप यहाँ काउंट इन कर सकते हैं उदयपुर सीमेंट्स में। देखो हम आपकी जगह पे होते हैं स्विंग ट्रेड के लिए अगर हम स्टॉक ले रहे हैं तो हमें लगता है वो एक सही जोन है स्विंग ट्रेड के हिसाब से, बट अगर आप लोग लॉन्ग टर्म के हिसाब से देख रहे हैं, हम प्रेफर करते हैं सीमेंट इंडस्ट्रीज़ में स्पेशली कि बड़ी ही कंपनीज़ को ज़्यादा महत्व दें as compare to the small companies. तो ये हम लोग का अपना पर्सनल नज़रिया है डेफिनेटली। एंड आप क्या सोचते हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। यहाँ से 31.85 के लेवल्स नज़र आ रहे हैं, ये लेवल ब्रेक होगा तो सेम डे पे नेक्स्ट लेवल्स का अपडेट लेंगे। एंड विद दैट सेड उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। फिर मिलेंगे नए एपिसोड के साथ में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।